कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है लिख भेजें, हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बना देंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं सिर दर्द को बिना दवा के आप कैसे दूर कर सकते हैं, वो भी फटाफट। आज हर किसी के जीवन में हजारों परेशानियां और मुसीबतें हैं जो कभी खत्म नहीं होती हैं और उन्हीं परेशानियों के कारण होता है सिर दर्द। जब यह तनाव एक हद तक बढ़ जाता है तो एक भयानक दर्द बन करके उभरता है, जिसे हम सभी माइग्रेन के नाम से जानते हैं और ये बहुत कष्टकारक होता है। माइग्रेन दिमाग के मौजूद कुछ रसायनों के असंतुलित होने के कारण होता है। यह बीमारी किसी भी उम्र के व्यक्ति को अपना शिकार बना लेती है। इसमें तेज दर्द के साथ ही चक्कर, उल्टी की शिकायत होती है, जिससे व्यक्ति बेचैनी और थकान महसूस करता है। तो आइए जानते हैं इसको बिना दवा के दूर करने के उपाय के बारे में। सबसे पहले क्या करेंगे आप, नाक के दो हिस्से हैं, दायां स्वर और बायां स्वर, जिनसे हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, पर यह बिल्कुल अलग-अलग असर डालते हैं और आप फर्क खुद ही महसूस कर सकते हैं। इसका क्या करना है आपको, दाहिना नासिका छिद्र सूर्य की तरह गर्म और बायां नासिका छिद्र चंद्र की तरह शीतल लक्षण को दर्शाता है। अर्थात ये दोनों नासिका छिद्र क्रमशः सूर्य और चंद्रमा का प्रतिनिधित्व करते हैं। नींबू के पत्तों का रस निकाल करके नाक से आपको सूंघना है। जिस व्यक्ति को हमेशा सिर दर्द बना रहता है उसे भी इससे शीघ्र आराम मिल जाता है। यह प्रक्रिया लगातार कुछ दिनों तक करने से ऐसे परिणाम मिलेंगे कि आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे, यानी कि आपको बिलीव नहीं होगा, आपके माइग्रेन की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। हमारे द्वारा कुछ लोगों पर यह प्रयोग किया गया जिससे कि लाभ जो सामने आया वो देख करके खुशी हुई, तो इसीलिए ये प्रयोग बहुत कारगर है, इसको आप अपना सकते हैं। इसके अलावा गाय का ताज़ा घी अगर आपको मिल जाए तो सुबह शाम 2 से 4 बूंद नाक में रुई से आप टपका दीजिए या फिर सुंघाइए। इसको सुंघाते रहने से भी आपको आधे सिर के दर्द से राहत मिल जाएगी, पीड़ा से राहत पा सकेंगे आप। साथ ही साथ अगर किसी को नाक से खून बहने की समस्या है तो वो भी मूलतः जड़ से समाप्त हो जाएगा 7 दिन तक अगर आप ये प्रयोग अपनाते हैं तो। सिर के जिस तरफ के भाग में दर्द हो उस तरफ के नथुने में 7 से 8 बूंद आप सरसों का तेल डालिए या फिर सूंघिए, इससे दर्द कम हो जाएगा और धीरे-धीरे बंद हो जाएगा। 4 से 5 दिन तक अगर ये प्रयोग करेंगे, दिन में 2 से 3 बार कीजिए, हर रोज इसी प्रकार से सूंघते रहिए। ऐसा करने से सिर दर्द की समस्या आपकी हमेशा के लिए दूर चली जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ एक बात का और ध्यान रखिए, अगर आप सूर्योदय के बाद जगते हैं तो ये नियम बदल दीजिए, सूर्योदय से पहले जगा कीजिए, यानी कि सूर्य के उगने के पहले आपको उगना जरूरी हो जाता है। उगना मतलब कि जगना जरूरी हो जाता है आपके लिए, जरूर जगें। माइग्रेन के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप अरोमा थेरेपी भी ले सकते हैं, जिसमें हर्बल तेलों का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ डॉक्टर से भी सलाह लेना आपके लिए बेहतर होगा। बड़ी इलायची को पीस करके मस्तिष्क पर लेप करेंगे और बीजों को पीस करके सूंघेंगे तो इससे भी आपको दर्द से राहत मिल जाएगी। ये भी एक बेहतर तरीका है इससे राहत पाने का। जी हाँ, तो इस प्रकार से इनमें से कोई भी एक तरीका अपना करके आप सिर दर्द को बाय बाय बोल सकते हैं। ये तरीका बेहद सरल और सस्ता है, इसके जरिए आप राहत पा सकते हैं। ये आज की वीडियो रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic Upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी जरूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।